आप सभी को गुड मॉर्निंग एंड welcome. आज जो पेपर हम पढ़ने वाले हैं यानी स्टार्ट करने वाले हैं वो है घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005, Prevention Of Women From Domestic Violence Act 2005। ये वाला जो एक्ट है उसको शुरू करने के पहले मैं ये बता देती हूँ कि आपके कौन-कौन से एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी हाल फिलहाल UPHJS की वैकेंसी आई हुई है, फॉर्म भी स्टार्ट होने शुरू हो गए हैं। तो उसका जो सिलेबस अचानक से चेंज हुआ है, उस सिलेबस में वहाँ पे प्री और मेंस दोनों में डाला गया है इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा कि आपको ये वाला जो पेपर है प्री और मेंस दोनों में पढ़ना है, ये देखिए। और BiharAPO का जो मेंस का पेपर होता है उसमें भी ये आपका सब्जेक्ट है, तो ये दोनों लिहाज से आपके लिए इम्पोर्टेंट हो गया। और वैसे भी जो एक्ट प्रचलन में है, जो रनिंग में है, जो चलन में है, वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है ही। ऐसी घरेलू हिंसा की घटना आपको और हमें अक्सर देखने को मिलती है कहीं ना कहीं, तो उसी से रिलेटेड है ये जो एक्ट है, जो अधिनियम है। इसको हम धीरे-धीरे करके पढ़ेंगे। आज जो इसके जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है, जो इसका इनिशियली क्या-क्या आपको इम्पोर्टेंट है जो इसमें देखना है वो हम देखते हैं, जो कि हर एक्ट में हमें देखना होता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसमें कितने चैप्टर और सेक्शन है, जो कि मैंने यहाँ लिखा है, आपको दिख भी रहा है। आपने अधिनियम का नाम तो देख ही लिया, 2005 का अधिनियम है, ये याद रखना है। इसमें जो टोटल चैप्टर्स हैं वो 5 ही है, यानी इसमें 5 अध्याय हैं, और इसमें जो कुल धाराएँ हैं यानी सेक्शंस हैं वो 37 हैं। अब हम देखेंगे इस एक्ट का जो नंबर है, अधिनियम संख्या क्या है वो, ये अधिनियम संख्या बहुत इंपॉर्टेंट होती है प्री और मेंस दोनों के हिसाब से, ये आपको लिखना ही पड़ता है। तो 2005 की अधिनियम संख्या ये 43 है, यानी 43 है, यानी कि 2005 में 42, अ, जो एक्ट है वो इसके पहले बन चुके होंगे और ये 43 नंबर का एक्ट है। अब देखते हैं कि, अ, प्रेसिडेंट का एसेंट यानी राष्ट्रपति की जो स्वीकृति है इस अधिनियम को कब हासिल हुई थी, तो वो हुई थी 13/9/2005 यानी 13 सितंबर 2005 को। तो ये सारी चीज़ें आप नोट कर लीजिए। अगर आपने बेयर एक्ट ले लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं आपके पास है बेयर एक्ट है, और अगर आपने गूगल से डाउनलोड कर लिया है पीडीएफ तो और भी अच्छी बात है, और नहीं किया है तो आप यहाँ से नोट करते जाइए। अब हम देखेंगे इस अधिनियम का क्या उद्देश्य है। तो उद्देश्य हम देख रहे हैं ऐसी महिलाओं को जो कुटुंब के भीतर, कुटुंब यानी जिस परिवार में वो घर में वो रहती हैं महिलाएँ, और भीतर होने वाली किसी भी प्रकार की हिंसा से अगर वो पीड़ित हैं। अब हिंसा में यहाँ पर किसी भी प्रकार डाल दिया गया है। अब हिंसा के कितने प्रकार हैं ये भी आगे एक्ट में आपको जब आप पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा देखने के लिए।
तो जो भी महिलाएँ घरेलू में, घर में होने वाली घरेलू हिंसा से पीड़ित होती हैं सम, और उन्हें संविधान के अधीन प्रत्याभूत अधिकारों के अधिक प्रभावी संरक्षण, जो भी हमें हमें जो कॉन्स्टिट्यूशन से राइट मिले हैं, जो इक्वल राइट्स हैं मेन और वुमेन दोनों के लिए, पुरुष और महिला दोनों के लिए, हर एक के लिए जो भारत का नागरिक है उसको, उसका अधिक प्रभावी संरक्षण होना चाहिए। यानी पहले तो उनके राइट को प्रोटेक्ट करना है जो महिलाओं के लिए है, इक्वल राइट दिलाने हैं जो कि उन्हें नहीं मिलते हैं, और उससे संबंधित या उसके आनुषांगिक विषय। आनुषांगिक विषय का मतलब होता है कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसे टॉपिक, कुछ ऐसे मुद्दे जो इसके अलावा हैं, यानी संविधान में जो अधिकार मिले हैं वो तो उन्हें दिलाने ही हैं, और अगर उनके पास उस, उसको है तो उसको प्रोटेक्ट करना है। और उसके अलावा अनुषांगिक विषय जो संविधान में नहीं डाले गए हैं, जो अधिकार वहाँ नहीं बताए गए हैं, उसके अलावा जो भी हैं उन विषयों का उपबंध करने के लिए इस अधिनियम को बनाया गया है। ध्यान से देख लीजिए, इसका ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसका जो एम है, उद्देश्य है। वैसे भी जब तक आप किसी एक्ट का उद्देश्य नहीं जानेंगे, जानते हैं, तब तक आपको उस एक्ट को समझने में दिक्कत भी होती है कि आखिर उसको बनाया क्यों गया है, और उसके बाकी के सेक्शंस को भी आपको पढ़ने में दिक्कत होगी। तो सबसे पहला आप उसका एम जान लीजिए कि आखिर उसे क्यों लाया गया है, क्यों कानून बना के उसे पारित कर दिया गया है, यानी लागू कर दिया गया है। तो आज वाले वीडियो में हम सिर्फ यही देखेंगे, total chapter, total section, act number और प्रेसिडेंट कंसेंट, राष्ट्रपति की स्वीकृति, उसके बाद उद्देश्य क्या है वो देख लिया। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि UPHJS प्री मेंस दोनों के लिए इम्पॉर्टेंट है, फिर BiharAPOMains के लिए भी इम्पॉर्टेंट है, और जितने भी ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के एग्ज़ाम होते हैं, चाहे एपीओ का हो, चाहे सिविल जज का हो, चाहे हायर जुडिशियल सर्विस हो, सारे के सिलेबस तो मुझे नहीं याद हैं, लेकिन जो जो मेरे दिमाग में है उसका मैंने आपको बता दिया। और बाकी जहाँ जहाँ के लिए भी ये अगर आता भी है प्री मेंस दोनों में, तो ये उसके लिए भी इम्पॉर्टेंट है। और वैसे भी कोर्ट में अक्सर ये एक्ट जो है देखने के लिए मिलता है, यानी इस तरह की घटनाएं महिलाओं के साथ होती रहती है। तो ये एक्ट बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आप मिलेंगे आपसे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप मन लगा के पढ़ते रहिए। लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया है तो ट्राई करके देखिए, शायद आपको कुछ फ़ायदा हो जाए। और अपना ख्याल रखिए, खुद भी खुश रहिए और दूसरों को भी रहने दीजिए। मिलते हैं जल्दी, बाय बाय।